नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर fast samachar में। आज हमारे साथ मौजूद हैं पूनम गुप्ता, जो कि shivpuri की रहने वाली हैं, श्री राम कॉलोनी की, जो असिस्टेंट कमांडेंट बनकर shivpuri आई हैं। आइए इनसे विशेष चर्चा करते हैं। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका पूनम गुप्ता जी fast samachar में।
Thank you.
आप बताइए कि आपने जो, अ, CRPF में असिस्टेंट कमांडेंट की पोस्ट हासिल की है, तो क्या मकसद रहा आपका और क्या-क्या तैयारियां आपने की?
अ, मेरा एक ही मकसद था कि मुझे, अ, देश सेवा करनी है और मैं कुछ अलग करना चाहती थी, जो ऐसा जिसमें जनरली माना जाता है कि महिलाएं कम हैं। मुझे कुछ अलग करना था, देश की सेवा करनी थी, इसलिए मैंने ये सर्विस को चुना।
तो किन-किन कठिनाइयों का, क्या-क्या आपके सामने जो समय के अनुरूप कठिनाइयाँ आई, कैसे-कैसे आपने उनको फेस किया?
अ, मेरे साथ सबसे बड़ी कठिनाई शुरू में ये थी कि मेरा वज़न बहुत ज़्यादा था, तो मुझे रनिंग करना था। बहुत रनिंग करके मैंने अपना वेट कम किया। उसके बाद फिर फ़िज़िकल में उत्तीर्ण हुई। उसके बाद एग्ज़ाम जब क्लियर हुआ तो मैं फिर फाइनली मैंने ट्रेनिंग अपनी की और उसको कंप्लीट किया।
तो आपने ये CRPF में जो आप, हमें मालूम चला है कि आपकी हाइट भी ज़्यादा है और आपको वर्दी से भी बहुत प्यार है, तो क्या ऐसा क्या आपके दिमाग में आया कि पढ़ाई के दौरान या कॉलेज के दौरान कि आपको इसी फील्ड में जाना है?
जी, अ, मुझे वर्दी से प्यार था शुरू से और टॉल थी तो सब बोलते थे वर्दी बहुत अच्छी लगेगी, तो मैंने सोचा कि वर्दी, अ, हासिल की जाए और देश की सेवा की जाए।
आपके परिवार में कौन-कौन है और आपके प-, परिवार से, आपकी फैमिली से आपको क्या रिस्पॉन्स मिला इस पूरी आपने जो हासिल किया है असिस्टेंट कमांडेंट का पद?
अ, मेरी फैमिली में मेरे मम्मी पापा और मेरा छोटा भाई है। मेरे मम्मी पापा दोनों, अ, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं और मेरा भाई डॉक्टर है। अ, मुझे बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला अपनी फैमिली से। They were always very supportive and motivating. Main reason मेरा इन फोर्सेस में आने का यही है कि मेरे, मेरे भाई और मेरे पापा दोनों बहुत, अ, मुझे, अ, मोटिवेट करते थे और इसलिए मैं यहाँ आई।
कितने लोग सिलेक्ट हुए हैं टोटल और कितनी महिलाएं हैं उसमें?
जी, हमारा जो बैच था उसमें 117 लोग पास हुए, पास आउट हुए हैं। उसमें से हम 3 महिलाएं थीं और 114 लड़के थे।
तो कैसे रहेगा कार्यकाल की 3 महिलाएं सिर्फ और 117 पुरुष, अ, टोटल में से 3 महिलाएं सिलेक्ट हुई हैं, तो कुछ हिचक सी अगर आपको कुछ महसूस होती हो?
नहीं, अ, जब ट्रेनिंग होती है तो सारे 117 सेम ही हैं, कोई उसमें अंतर नहीं होता। लड़की लड़के का भेद ख़त्म हो जाता है, दिन और रात का भेद ख़त्म हो जाता है। जो ट्रेनिंग लड़कों को दी जाती है वही लड़कियों को दी जाती है, एकदम बराबर होता है, तो उसमें कुछ पता नहीं लगता।
तो बाकी जो, अ, महिलाएं और लड़कियां हैं तैयारी कर रही हैं इस फील्ड में जाने के लिए कतराते हैं कई लोग, तो क्या संदेश देना चाहेंगे उनको?
मैं बस यही संदेश देना चाहूँगी कि आपका जो भी सपना है उसको पूरा करने में झिझकिए मत। आप जब भी कुछ अलग करने जाते हैं तो लोग पहले ये बोलते हैं कि कैसे होगा, दिक्कतें होंगी, बट जब आप कर लेते हैं तो आपको अच्छा लगता है। तो मेरा बस यही सुझाव है कि आप अपने सपनों को पूरा कीजिए और कुछ अपने लिए अच्छा कीजिए।
एक सुरक्षा का भार आपको मिला है, तो कैसे आप उस पर निर्वहन करेंगे?
मुझे जो भी जिम्मेदारी दी जाएगी CRPF की तरफ से, मैं उसको बखूबी निभाने की कोशिश करूँगी, अपना काम अच्छे से अच्छा करूँगी और देश के नागरिकों के लिए जितना भी हो सकता है मैं अच्छे से अच्छा करने की पूरी कोशिश करूँगी।
उन महिलाओं को क्या संदेश देना चाहोगे जो इस फील्ड में घर से दूर रहकर अगर वो उनके मन में थोड़ी सी झिझक रहती है कि वो कतराती हैं कि हम महिलाएं हैं और इस फील्ड में ना जाएं, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं बस ये कहना चाहूँगी कि महिला और पुरुष का अंतर अगर आप तब तक है जब तक आप अपने दिमाग में रखेंगी। जिस दिन आपने वो दिमाग से हटा दिया तो आप कहीं से कमज़ोर नहीं हैं, आप मजबूत हैं, पूरी तरह से सक्षम हैं हर काम को करने के लिए। और मेरा बस यही संदेश है कि आप मेहनत करते रहिए और अपने सपनों को पूरा कीजिए।
आप shivpuri आई हैं तो क्या रिस्पांस मिला है आपको, क्या क्या गतिविधियां आपके साथ हुई हैं?
मुझे बहुत ग्रैंड वेलकम मिला है, सब लोगों की तरफ से बहुत प्यार मिला है। कल से पूरे टाइम लोग मुझसे बहुत मुझे मुझ पर बहुत प्यार बरस रहा है। मैं बहुत खुश हूँ ये सब देख के। मेरी फैमिली, फ्रेंड्स, आसपास सभी लोग, सबने मेरा बहुत स्वागत किया है।
तो देखा आपने, ये थी पूनम गुप्ता जिन्होंने shivpuri की बेटी हैं, हाल ही में असिस्टेंट कमांडेंट बनी है। तो बने रहिए fast samachar के साथ।